नमस्कार दोस्तों, मैं Astrologer सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे, आनंद में होंगे। हम बात करने वाले हैं 8 जुलाई 2022 के राशिफल की। ये संक्षिप्त पंचांग आपके समक्ष स्क्रीन पर चल रहा है, आप इसको देख लीजिए। ये सुबह का संक्षिप्त पंचांग है। अब हम बात करते हैं इस लॉकेट की। ये जो लॉकेट है, इस लॉकेट में तीन रत्न जड़े हैं। इन तीनों रत्नों में ताकत है आपके भाग्य को चमकाने की, आपको धन देने की और आपके शत्रु विनाश की। अगर आप इस लॉकेट को पहनते हैं तो निश्चित तौर पे आप अपने भाग्य को चमका पाएंगे और भाग्य से ही इस दुनिया में सब कुछ मिलता है। मेहनत के साथ जब भाग्य जुड़ जाता है तो व्यक्ति शीघ्र सफलता पा लेता है, वरना सफलता के लिए संघर्ष बहुत लंबा होता है। और जब सफलता मिल गई तो पैसा भी आ जाएगा, और जब पैसा आ जाता है तो इंसान के दुश्मन बन जाते हैं। उन दुश्मनों से ये तीसरा वाला रत्न लाजवर्त आपको बचाएगा। एल नाइन इसका कोड है, अड़तीस सौ रुपये इसकी कीमत है। मंगाइए, पहनिए और ये चांदी में बढ़ा हुआ होगा। और अगर आप में से जो भी लोग सिर्फ रत्न लेना चाहते हैं, मान लीजिए उनको सिर्फ रत्न लेना है, इस लॉकेट नहीं लेना है, आप रत्न अपने शहर में अपनी इच्छा अनुसार मढ़वा लें या रत्नों को जेब में रख लें तो भी काम चल जाएगा। तो इसके लिए आपको लिख कर भेजना होगा एल टेन। एल टेन लिख कर भेजेंगे तो तीनों रत्न आपको दे दिए जाएंगे और इन तीनों रत्नों की कीमत हो जाएगी मात्र पच्चीस सौ रुपये। तो पच्चीस सौ रुपये में आपको तीनों रत्न मिल जाएंगे। ये चांदी में मढ़े हुए नहीं होंगे और इसका कोड होगा एल दस। अब हम बात करते हैं राशिफल की। उससे पहले मैं आपसे कहूंगा आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबाते हैं, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें। मेष राशि की बात करते हैं। आज आप परिवार के साथ पिकनिक मनाने जा सकते हैं। अविवाहित लोगों को मित्रों या सगे संबंधियों की तरफ से विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे। यह समय प्रेमी प्रेमिका के लिए बहुत अच्छा है, प्रेम संबंध बनाने के लिए बहुत अच्छा है। आप एक कदम और आगे बढ़ेंगे। आपके मित्र आपको कोई उपहार दे सकते हैं, आपका जीवन साथी, आपका प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे को उपहार दे सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का समुचित ध्यान रखिएगा। किसी गुप्त रोग से आप परेशान हैं तो उसका इलाज कराइएगा। मूत्र संबंधी रोग आपको परेशान कर सकते हैं। कुल मिलाकर आज का दिन अच्छा रहेगा, सुविधाजनक रहेगा। जो भी सुख आपको चाहिए वो मिल जाएंगे। सकारात्मक विचारों को ही दिमाग में आने दें, उल्टी सीधी बातों से बचिएगा। जल्दबाजी में धन का निवेश मत करिएगा। आप सभी कामों को धीमे धीमे कर पाने में सफल हो जाएंगे। काम को समझिए, परखिए, फिर करिए। पारिवारिक जिम्मेदारियों को ना भूलिएगा। आज थोड़ा सा मौसम जो बदल रहा है, बरसात है, गर्मी है, उमस है, इसकी वजह से आप थोड़े से सेहत नासाज हो सकती है। और आज आप अपने साथी से, अपने चाहने वाले से कुछ ज़्यादा उपेक्षा रखेंगे तो अचानक से कोई बड़ा फायदा भी हो सकता है। रिश्तेदारों के साथ मिलना जुलना भी संभव है।
कुल मिलाकर छोटी मोटी परेशानी आएगी, लेकिन सही हो जाएगा सब कुछ। वृषभ राशि, संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। शेयर मार्केट सट्टेबाजी में लाभ हो सकता है। आप अपने अध्ययन कार्य में व्यस्त रहेंगे, आपको अच्छा परिणाम मिलेगा। आप अपने प्रेमी प्रेमिका से मिलने जा सकते हैं। व्यापारी लोगों का व्यापार बढ़ेगा। जीवन साथी से संबंध उत्तम रहेंगे। आज आपका मन आगे बढ़ने के लिए आपको प्रेरित करेगा। आज का दिन खुद में बदलाव का है। आज हर कदम पर, जीवन के हर कदम पर आपको खुशियां मिलने वाली हैं। छात्र छात्राओं के लिए यह समय बहुत ही अच्छा रहेगा। सोच विचार करके वो परीक्षा कंपटीशन की तैयारी करें या कोई परीक्षा या कंपटीशन है तो उसमें बैठें तो उनको रिजल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। आप खुद को सही दिशा की तरफ लेके जाएंगे। आपके जो प्रयास हैं वो सही हैं। तुलसी का पौधा अगर आज आपके घर में लगा है तो तुलसी के पौधे को नमस्कार करके जाइएगा, आपकी सुख समृद्धि बढ़ती चली जाएगी। मिथुन राशि, आज का दिन प्रसन्नता भरा रहेगा। आप अपने बच्चों की ओर से शुभ समाचार प्राप्त करेंगे। प्रेम संबंध में आपको सफलता मिलेगी। कोई नया प्रेम संबंध स्थापित होने की संभावना है। आप अपना कार्य पूर्ण ईमानदारी, बुद्धिमत्ता और निष्ठापूर्वक करेंगे। आज का दिन शेयर मार्केट या जुए में निवेश करने के लिए ठीक रहेगा, क्योंकि आज आपका दिन सौभाग्य का है। विद्यार्थी एकाग्रता से अपनी पढ़ाई लिखाई में लगे रहेंगे। व्यापारियों को नए उद्योग में ऊर्जा लगाने का मौका मिलेगा। नौकरी में उन्नति मिलेगी। कोई बड़ी परियोजना और आपकी शुरू हो सकती है। कोई पुराना काम फिर से शुरू हो सकता है। आपका ध्यान जो है काम के प्रति आकर्षित रहेगा। किसी भी तरह के निवेश को करने से पहले उसके बारे में भली भांति प्रकार से सोच लें। दोस्तों, यारों और परिवार वालों के साथ चलते आपको थोड़ी सी तनातनी हो सकती है। आज कुछ ऐसे इंसान मिलेंगे जो आपको जिंदगी का मज़ा, जिंदगी का लुत्फ उठाने का तरीका बताएंगे। आज बहुत ज़्यादा टेलीफोन का या मोबाइल का प्रयोग मत करिएगा, वरना कान में गड़बड़ हो सकती है। अपने सामान की सुरक्षा रखिएगा। कर्क राशि, आज आपका दिन घर में प्रसन्नतापूर्वक बीतेगा। सभी के साथ हर्ष और उल्लास के साथ आपका वक्त बीतेगा। आपको गुप्त रास्तों से धन की प्राप्ति होगी। यदि आप घर, प्लॉट और इत्यादि बनाना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आपको लाभ का सौदा होगा। आप सभी क्षेत्रों में जीवन साथी का साथ और सहयोग पाएंगे। बच्चे अपनी एकाग्रता खो सकते हैं। आज आपका दिन मौज मस्ती में बीतेगा। शाम को परिवार वालों के साथ अच्छा टाइम बिताएंगे, अच्छा मौका मिलेगा। कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। आपके राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनको करियर में कुछ नया बदलाव देखने को मिलेगा। बिजनेसमैन को आज उनकी अटकी हुई डील पूरी हो सकती है, फंसा हुआ पैसा मिल सकता है। ठाकुर जी यानी भगवान कृष्ण की कृपा से आज आपके काम बनेंगे, मुश्किलें समाप्त होंगी। सिंह राशि की बात करें उससे पहले मैं ये कहूंगा, ये जो तीन रत्न आप देख रहे हैं, इन तीन रत्नों में क्या है? इन तीन रत्नों में भाग्य है, लक है, इन तीन रत्नों में पैसा है, इन तीन रत्नों में शत्रु का विनाश है। अब देखिए, शनि की साढ़े साती कुछ लोगों पे शुरू हो गई, कुछ राशियों पे। तो अब शनि की साढ़े साती चलेगी, ढैया चलेगी, मिथुन राशि के हो, कुंभ राशि के हो, मकर राशि के हो, मीन राशि के हो, तुला राशि के हो, तो आपको परेशानियां बढ़ेंगी। तो इन परेशानियों का अंत करने की ताकत रखती है ये तीन पत्थरों की ताकत। देखिए, एक कुछ नहीं कर पाता है, है ना? जब एक इंसान दुश्मनों से नहीं लड़ सकता, जब वो तीन होते हैं ना तो फिर दुश्मनों से लड़ जाते हैं। तो इन तीन पत्थरों के अंदर 300 परेशानियों से लड़ने की ताकत है। तो अगर आप अपने जीवन में सुख चाहते हैं तो इन स्टोन्स को लीजिए, अपनी मर्जी के अनुसार इसको अंगूठी बनवाइए, लॉकेट बनवाइए या ऐसे ही अपनी पॉकेट में रख लीजिए। पच्चीस सौ रुपये कीमत है, प्राण प्रतिष्ठित होंगे, सर्टिफिकेट के साथ होंगे और इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए, ओरिजिनल होंगे, सब कुछ बढ़िया होगा। इनको रख पहनते ही या अपनी पॉकेट में रखते ही आपके जीवन में खुशियाँ आनी शुरू हो जाएंगी। अभी ऑर्डर करें, एल दस इसका कोड है। सिंह राशि की बात करेंगे। आज कड़ी मेहनत करने का दिन है। किसी भी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आपको कड़ा संघर्ष करना पड़ सकता है। आप अपनी हिम्मत और अथक प्रयासों से अपने कार्यों में सफल होंगे। आपके छोटे भाई बहनों से आपके रिश्ते बढ़िया होंगे, वे एक दूसरे की सहायता करेंगे। आप अपने बच्चों की ओर से शुभ समाचार प्राप्त कर पाएंगे। प्रेम करने वाले प्रेमी के लिए दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। आप किसी नए व्यापार में धन का निवेश करें, उससे पहले सोच विचार करें। किसी काम को करने से पहले बहुत अच्छी तरीके से उसकी सारी रूपरेखा को समझ लें। बीमारियों से जूझने के लिए आपको आज थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। बीमारियां आप पर हावी हो सकती हैं, सरदर्द हावी हो सकता है। हंसी मजाक में कही हुई किसी की बात का बुरा मत मानिएगा। परिवार में किसी नए इंसान के आने की खबर मिल सकती है। आज आप अपने मन का सपना पूरा भी कर पाएंगे। जीवन में कुछ अच्छा और कुछ नया भी होने वाला है। निश्चय ही आज आपको दिख जाएगा कि क्या जीवन में नया होने वाला है। कड़ी मेहनत है लेकिन रिजल्ट भी अच्छा है। बात करेंगे कन्या राशि की। आज कड़ी मेहनत करने का दिन है। आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कठिन मेहनत करेंगे, आपके सपने पूरे होंगे। जोखिम भरे काम मत करिएगा वरना परेशानी बढ़ सकती है। मित्रों से संपर्क होगा, पुराने मित्रों से मुलाकात होगी। विद्यार्थियों को अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। बोलचाल में अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिएगा, गपशप से दूर रहिएगा। आज आपका दिन पॉजिटिव भरा रहेगा। आपको सभी परेशानियों से आज छुटकारा मिल जाएगा। अगर आप इंजीनियर हैं, मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करते हैं तो और कोई नई कंपनी से या कहीं दूसरी जगह से अच्छे ऑफर मिल सकते हैं। सगे संबंधियों से वैचारिक मतभेद हो सकता है। ननिहाल के पक्ष से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। परिवार में खुशियों का आगमन होगा। माता पिता के साथ किसी धार्मिक स्थान पर जा सकते हैं। माँ का आशीर्वाद आपकी समस्याओं का अंत करेगा। हम बात करेंगे तुला राशि की। आज पूर्णता का दिन है। विद्यार्थी एकाग्रचित होकर अध्ययन करेंगे। व्यापारी लोगों का आत्मविश्वास बढ़ेगा। खूब धन कमाएंगे। यदि आप नौकरी करते हैं तो आपके अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। यदि आप अविवाहित हैं तो आपको रिश्ते मिल सकते हैं। विवाह का प्रस्ताव बहुत जल्दी से आपको मिल सकता है या कोई पुराना रिश्ता जिसको आपने देखा हो वहां से बात बन सकती है। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर रहेंगे, आप लोग एक दूसरे का पूरा सहयोग करेंगे। आज आपके व्यक्तित्व में विकास होगा, आप सभी को आकर्षित कर पाएंगे। लोग जो आपको जानते हैं या जो लोग आपको नहीं जानते हैं वो भी आपके करीब आएंगे। आपकी आमदनी के कुछ नए रास्ते खुलेंगे। बातचीत से आप बड़े-बड़े विषयों का हल ढूंढ लेंगे। आज कड़वी बातें कहकर ना अपना दिल दुखाएं ना किसी का दिल दुखाएं। भली भांति सोच समझकर जो भी काम करेंगे तो अच्छे फैसले करेंगे तो अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। आज आप जिसको चाहते हैं उनका फोन आ सकता है, उनका ईमेल आ सकता है, उनका कोई मैसेज आ सकता है जिससे आपका दिल खुश हो जाएगा। तनाव के जो क्षण हैं वो शीघ्र समाप्त होंगे। जो लोग गलत राह पे पड़े हुए हैं उनको भी आज सही राह पर जाने का ईश्वर मौका देंगे। आपके लिए दिन नुकसानदेह बिल्कुल नहीं है, अच्छा दिन है। तुला राशि वाले संभल कर रहे हैं तो बहुत अच्छा मुनाफा कमाएंगे। वृश्चिक राशि, आज आपका उत्साह वर्धन किया जा सकता है। आपके आत्मविश्वास में कुछ कमी रहेगी, आपका खर्चा बढ़ सकता है। खान पान के मामले में सावधान है, आर्थिक नुकसान होने की संभावना है। जीवन साथी की नाराजगी बढ़ सकती है। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई लिखाई में नहीं लगेगा। व्यापार में लंबी यात्रा होगी जिसका परिणाम आशाजनक नहीं होगा। आज आपका परिवार जीवन सुखी रहेगा। बस परिवार में कुछ उठापटक चलती रहेगी, यानी कभी अच्छा तो कभी बुरा। किसी बात को लेकर परिवार वालों से या दोस्त यारों से या जीवन साथी से या प्रेमी प्रेमिका से अनबन हो सकती है। स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सतर्क रहिएगा। घर के बाहर जाते समय थोड़ा ध्यान रखिएगा। आज गंदा पानी, अनहाइजेनिक पानी मत पीजिएगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखिएगा दूसरों से, कहीं आपको कोई रोग ना लग जाए। अगर कोशिश करें घर पे रहें, बहुत ज़्यादा घूमे फिरे ना तो बढ़िया रहेगा। घर का खाएं, घर का पिएं। ज़रूरतमंद लोगों को अगर आज आप कुछ दान देते हैं, कुछ भोजन वगैरह कराते हैं तो आज आपको थोड़ा सा सुकून भी मिलेगा और आपके ग्रह भी सही होंगे। अब हम बात करेंगे इन तीन स्टोन्स की। देखिए, कहते हैं ना कि ये मुट्ठी, मुट्ठी जब बन जाए, मुक्का जब बन जाए तो किसी भी चीज़ पे आप वार करें तो वो चीज़ टूट जाती है या हिल जाती है। ऐसे ही जब ये तीन रत्न आपकी मुट्ठी में होंगे तो आपकी मुट्ठी में क्या होगा? इस मुट्ठी में होगा आपका भाग्य, जो आपके पास होगा। जो इधर उधर भाग रहा था ना, उसको आप मुट्ठी में कैद कर लेंगे। आपकी सफलता आपकी मुट्ठी में आ जाएगी, पैसा आपकी मुट्ठी में आ जाएगा, शत्रु आपकी मुट्ठी में आ जाएगा। आपके साथ आपका लक हो, भाग्य हो, किस्मत हो और पैसा हो और शत्रु भी आपके कंट्रोल में हो तो आप दुनिया की हर चीज़ पा सकते हैं, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो नौकरी हो, चाहे वो व्यापार हो, चाहे वो प्यार हो, चाहे वो वैवाहिक जीवन का सुख हो, चाहे वो संतान का सुख हो, चाहे वो घर का सुख हो, चाहे वो ज़मीन जायदाद का सुख हो, चाहे वो राजनीति का सुख हो, चाहे वो I S P C S बनने का सुख हो। क्योंकि भाग्य जिसका साथ है उसी को सफलता मिलती है। मेहनत सभी करते हैं, लेकिन सफल कोई कोई होता है। अगर सफल होना है तो इन तीन स्टोन्स को लीजिए। ये लूज स्टोन जो है, इसके लिए आपको एल टेन लिखना है, एल दस, एल दस लिखिए, पच्चीस सौ रुपये की कीमत है और ये सर्टिफिकेट के साथ में आएंगे, प्राण प्रतिष्ठित होंगे। आप अपने इच्छा अनुसार इनकी अंगूठी बनवाएं, लॉकेट बनवाएं, जैसे आपको अच्छा लगे। हम आपको लूज स्टोन देंगे, पूजा करके देंगे, विधि विधान बताएंगे कब कैसे पहनना है और कैसे इनके रिजल्ट आपको मिलेंगे। अभी ऑर्डर करें, एल दस लिखिए, पच्चीस सौ रुपये की कीमत है, दो हज़ार पाँच सौ रुपये। बात धनु राशि की करेंगे। आज आप खूब अधिक धन कमाएंगे, आपके सपने पूरे होंगे, इच्छाओं की पूर्ति का दिन है। आज आप अपने जीवन साथी के साथ रोमांटिक रहेंगे, आपके बड़े भाई बहन का साथ और सहयोग मिलेगा। फिक्स डिपॉजिट या म्यूचुअल फंड में धन का निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा। अच्छी चीज़ों को ग्रहण करने से आपका दिमाग खुला रहेगा। जिन लोगों को आप जानते हैं उनके जरिए आपकी आमदनी के रास्ते खुलेंगे। घरेलू मामलों में आपको ध्यान देने की जरूरत होगी। घर पे जो बात चल रही है उनको पूरा करिएगा। घर को, घर की कामों को लेकर लापरवाही मत करिएगा। आपकी थकी और उदास जिंदगी में जीवन साथी का साथ फिर से मधुरता ला सकता है। कामकाज से जुड़े हुए मामलों में यात्रा करनी पड़ सकती है। आज आपको कामकाजी जीवन में अच्छी सलाह मिल सकती है। मकर राशि, आपको आपके अधिकारियों का साथ मिलेगा। व्यापारी वर्ग को व्यापार, व्यापार चलाने के लिए धन की आवश्यकता है तो धन मिलेगा, अच्छी सलाह मिलेगी। बच्चे पढ़ाई लिखाई ठीक से नहीं करेंगे, जीवन साथी से रिश्ते अच्छे रहेंगे। बच्चों के व्यवहार से आज माता पिता थोड़े से नाराज हो सकते हैं। अपने बच्चों के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा। आपकी आमदनी के कुछ नए रास्ते खुल रहे हैं। आज आप जीवन में सकारात्मक बदलाव महसूस करेंगे। आपके रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे। सच्ची लगन और सच्चे प्रयासों से आप आगे बढ़ेंगे। कारोबारियों को आज अचानक से कहीं धन लाभ होता हुआ दिख रहा है। जो भी लोग इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं उनके लिए दिन अच्छा रहेगा। बड़ी कंपनी में जॉब का मौका मिल सकता है। घर के बाहर निकलते ही आज सफलता आपका इंतजार कर रही है। आलस मत करिएगा आप। भगवान गणेश भला करेंगे। कुंभ राशि, आज आपके लिए सफलता प्राप्ति का दिन है। आपकी संतान उन्नतिशील रहेगी। विद्यार्थी पूरी एकाग्रता और आत्मविश्वास से अध्ययन कार्य में लगे रहेंगे। जीवन साथी से आपके रिश्ते मधुर रहेंगे। प्रेमी प्रेमिका को मिलने का अवसर प्राप्त होगा। शेयर मार्केट में धन का निवेश कर सकते हैं। कुल मिलाकर सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा। गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें। खास तौर पर नशे में गाड़ी ना चलाएं, जल्दबाजी में गाड़ी ना चलाएं और ट्रैफिक के नियमों का पालन करें। और बच्चों से आज आपने जो उम्मीद लगा रखी है, बच्चे आज आपको निराश कर देंगे। सपनों को साकार करने के लिए आपको खुद को भी मोटिवेटेड रखना होगा और अपने बच्चों को भी मोटिवेटेड रखना होगा। मीन राशि, आज आप बहुत दिनों से रुके हुए धन को प्राप्त कर पाएंगे। शेयर मार्केट में धन का निवेश करने के लिए शुभ समय है। आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। जरूरतमंद लोगों की सहायता करें। गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें, अन्यथा कोई दुर्घटना घटित हो सकती है। जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें, आपके बच्चों का साथ और सहयोग आपको मिलेगा। आज कोई भी कोई आज कोई शुभ समाचार मिल सकता है। अविवाहित लोगों को अच्छा रिश्ता मिल सकता है। आजकल मेहनत करेंगे तो बढ़िया रहेगा। शाम को परिवार के साथ टाइम बिता सकते हैं। आज पुश्तैनी जमीन जायदाद आपको मिल सकती है। आज किसी अनजान शख्स से भी आपको लाभ मिल सकता है। आज आपकी कुछ दोस्ती यारी भी हो सकती है। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आपको मिलेगा और उनके आशीर्वाद का आप सदुपयोग करिएगा और आपके लिए जो पूरा दिन है अच्छा बीतेगा। कहीं ना कहीं कुछ ऐसे काम पूरे हो जाएंगे मीन राशि वालों के लिए जिसके लिए आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। अब हम बात करते हैं उनकी जिनका आज जन्मदिन है, जिनकी शादी की सालगिरह है, उनको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल आइकन के बटन को दबा दिया होगा, घंटी वाले निशान को भी दबा दिया होगा और Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो कर रहे होंगे। अब हम बात करते हैं आज के उपाय की। आज हमें क्या करना है? आज हमें एक वो आम का पत्ता होता है ना, आम के पत्ते, ग्यारह आम के पत्तों पर जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम लिखकर, किससे लिखना है जय श्री राम? किसी पीली हल्दी से, पीली हल्दी से जय श्री राम, जय श्री राम लिखकर हनुमान जी के चरणों में चढ़ा देना है। अगर हनुमान मंदिर ना हो तो भगवान श्री कृष्ण के चरणों में चढ़ा दीजिए। कृष्ण मंदिर हो आपके घर के आसपास, आपका कल्याण होता चला जाएगा। आम के पत्तों पर पीली हल्दी से जय श्री राम, जय श्री राम लिख के या तो हनुमान मंदिर में चढ़ा दीजिए, हनुमान जी के चरणों में, या भगवान श्री कृष्ण के चरणों में चढ़ा दीजिए ग्यारह पत्तों पर ग्यारह बार लिखकर, और अपनी मनोकामनाएं ईश्वर से बोल दीजिएगा, आपके काम पूरे हो जाएंगे। इसके अलावा आज का जो अचूक उपाय है, ये देखिए, ये एक कुंडली है आपके सामने। ये किसी भी राशि की हो सकती है, किसी भी लग्न की हो सकती है। ये चौथा घर देख रहे हैं। अगर चौथे घर में शनि बैठा हुआ है किसी की भी कुंडली में, आप महिला हो चाहे पुरुष हो, ये कुंडली देख रहे हैं, चौथा घर कहाँ है? ये है चौथा घर। शनि कहाँ बैठा है? चौथे घर में। ये जो चौथा घर है, अगर शनि यहाँ पर बैठे हुए हैं तो आप एक काम करिएगा, आपके घर के आसपास कोई नहर हो, आपके घर के आसपास कोई बहता हुआ पानी का झरना हो या नदी हो या समुंदर भी हो, तो चार शराब की बोतल लेके जाइएगा। आप शराब की बोतल इतनी छोटी भी हो सकती है, इतनी बड़ी भी हो सकती है, एक लीटर की भी हो सकती है। शराब विस्की होनी चाहिए, ठीक है ना, रम भी हो सकती है। तो चार बोतल लेके जाइए। साइज आपके हिसाब से देखिए, सौ एम एल है कि ढाई सौ एम एल है कि आधा किलो, आधा लीटर है या एक लीटर है, वो आपकी श्रद्धा है। लेकिन जो भी लीजिएगा एक ही बराबर लीजिएगा। ढक्कन खोलिएगा, पानी में शराब को बहा दीजिएगा। ये मान लीजिए बोतल है, इसको खोलिए, बहा दीजिए। एक बहाई, दूसरी बहाई, तीसरी बहाई, चौथी बहाई, चारों बोतलों को ढक्कन लगाकर पास में कहीं कूड़ेदान होगा उसमें डाल दीजिएगा और अपने घर चले आइएगा। तो शनि के जो अशुभ प्रभाव यहाँ पर आपको मिल रहे होंगे वो समाप्त हो जाएंगे। तो जिनका भी शनि चौथे घर में हो और परेशानी बहुत बढ़ रही हो तो आप इस उपाय से राहत पा सकते हैं। कोई समस्या हो, कोई परेशानी हो तो दिए गए नंबर पर संपर्क करें, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं और ऐसे छोटे-छोटे उपायों से अपने जीवन को सुखी बनाएं। हरिओम, नमस्कार।